इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के टेक्स्ट फंक्शन में UNICHar function, Unicode function और वैल्यू फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे UNICHar function के बारे में जानेंगे। UNICHar function करेक्टर फंक्शन की तरह ही काम करता है। तो करेक्टर फंक्शन को हमने पिछली वीडियो में कर लिया है, यहाँ पे हम UNICHar function को करेंगे। तो जो करेक्टर फंक्शन होता है उसमें ये जो न्यूमेरिक वैल्यू होती है जीरो से लेके 255 तक की भर सकते हैं, लेकिन जो यूनिकैरेक्टर फंक्शन होता है इसमें हम 255 से भी ज़्यादा यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यू भर सकते हैं। यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यू लिखी हुई है। इसके बाद यहाँ पे इसका यूनिकोड करेक्टर देखेंगे कि 103 इसका यूनिकोड करेक्टर क्या है, यहाँ पे हम ये देखेंगे। तो इसको देखने के लिए हम यहाँ पे यूनिकैरेक्टर फंक्शन यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे यूनिकैरेक्टर, ये देखो नीचे आ जाएगा यहाँ पे यूनिकैरेक्टर। इसके बाद टैब की प्रेस करेंगे, ये यूनिकैरेक्टर यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे आगे दिए गए हैं नंबर, तो नंबर पे हम क्लिक करेंगे जिसका हमने यहाँ पे करेक्टर देखना है। तो यहाँ पे क्लिक किया है, ये नंबर 103, इस नंबर पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट को बंद किया। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो न्यूमेरिक वैल्यू है 103, इसका यूनिकोड करेक्टर जो है स्मॉल में जी है। तो इस तरह से हम यहाँ पे यूनिकोड करेक्टर इसको देख सकते हैं। इसके बाद आगे जो न्यूमेरिक वैल्यू हमने लिखी हुई है इनका हमने करेक्टर देखना है। तो इसको देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद ये देखो 125 इसका जो करेक्टर है ये आ जाएगा, 232 ये इसका करेक्टर ये है, इसके बाद 255 इसका करेक्टर ये है, इसके बाद 256 इसका करेक्टर ये है, इसके बाद 259 ये है और 544 का करेक्टर ये है। तो जो करेक्टर फंक्शन होता है उसकी जो यहाँ पे लिमिट होती है वो 255 तक होती है। यहाँ पे ये देखो यहाँ पे 256 हमने लिखा हुआ है, यहाँ पे ये इसका करेक्टर आ गया है। यहाँ पे 259 लिखा हुआ है, इसका करेक्टर ये यहाँ पे आ गया है। इसके बाद 544 लिखा हुआ है, इसका करेक्टर ये आ गया है। सपोज करो यहाँ पे यूनिकैरेक्टर फंक्शन हमने ये यूज़ किया हुआ है, इसकी जगह हम यहाँ पे करेक्टर फंक्शन को यूज़ करते हैं। तो जब हम यहाँ पे करेक्टर फंक्शन को यूज़ करेंगे तो ये यहाँ पे ये जो न्यूमेरिक वैल्यू है 255 तक ये करेक्टर को शो करेगा, और जो हम 255 से ज़्यादा यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यू लिखी हुई है उनको यहाँ पे एरर शो करेगा।
तो इसको यहाँ पे चेक करते हैं। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये करेक्टर फंक्शन यूज़ करेंगे। यहाँ पे यूनी इसको डिलीट किया, डिलीट करने के बाद यहाँ पे ये देखो एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद जब हम यहाँ पे क्लिक करके इसको नीचे ड्रैग करेंगे, ड्रैग करने के बाद ये देखो 255 के बाद यहाँ पे 256 है। यहाँ पे ये वैल्यू एरर शो कर रहा है क्योंकि ये जो करेक्टर की लिमिट होती है ये ज़ीरो से लेके 255 तक होती है। उन करेक्टर को यहाँ पे ये बता सकता है। इससे ज़्यादा अगर हम यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यू लिखेंगे तो वहाँ पे ये वैल्यू एरर शो करेगा। ये देखो यहाँ पे 256 लिखा हुआ है तो यहाँ पे वैल्यू एरर है। इसके बाद 259 है, यहाँ पे वैल्यू एरर है। इसके बाद 544 है तो यहाँ भी वैल्यू एरर है। अगर हम यहाँ पे यूनिक करेक्टर कर देते हैं तो ये यहाँ पे वैल्यू एरर हट जाएगी। ये देखो यहाँ पे फिर क्लिक किया और यहाँ पे हमने ये यूनिक करेक्टर लिखा है। इसके बाद एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद इसको नीचे ड्रैग जब हम करेंगे तो ये देखो जो एरर यहाँ पे आ रही थी ये एरर यहाँ से चली जाएगी। इसके बाद यहाँ पे हम यूनिकोड फंक्शन को करेंगे। तो यूनिकोड फंक्शन जो होता है यूनी करेक्टर फंक्शन के अपोजिट होता है। ये ये जो करेक्टर हमने लिखा हुआ है इसका नंबर कोड क्या है, तो इसको देखने के लिए हम यहाँ पे यूनिकोड फंक्शन का यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे यूनिकोड लिखा, ये यूनिकोड नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, यूनिकोड ये आ गया। आने के बाद यहाँ पे दिया गया टेक्स्ट, तो ये टेक्स्ट है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो करेक्टर हमने लिखा हुआ है इस करेक्टर का नंबर कोड जो है 103 है। इसके बाद इसका देखना है, अगले का देखना है, और ये जितने भी नीचे दिए गए हैं इनका देखना है। तो इनको देखने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। तो ड्रैग करने के बाद ये देखो जितने भी यहाँ पे करेक्टर हैं इन सभी का नंबर कोड यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से यूनिकोड फंक्शन का यूज़ करके हम करेक्टर का नंबर कोड यहाँ पे जान सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम वैल्यू फंक्शन को समझेंगे। तो वैल्यू फंक्शन का यूज़ हम तब करते हैं न्यूमेरिक वैल्यू दी गई होती है, उसका सम अगर सही ना आए तो हम यहाँ पे वैल्यू फंक्शन को यूज़ करेंगे। जैसे सपोज़ करो कभी-कभी क्या होता है, हमने सेल में कुछ फॉर्मेटिंग की होती है, जैसे ये रो फोर है, यहाँ पे हम फॉर्मेटिंग चेंज करेंगे इसकी। होम टैब पे जाएंगे, नंबर ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे टेक्स्ट लिख देंगे। इसके बाद रो सेवन यहाँ पे क्लिक किया और इसके बाद यहाँ भी इसकी फॉर्मेटिंग चेंज कर दी, टेक्स्ट लिखा यहाँ पे। ये फॉर्मेट अप्लाई करने के बाद पे अमाउंट लिखते हैं, जैसे ये हंड्रेड किया हमने, इसके बाद यहाँ भी, इसके बाद यहाँ भी।
ये सभी में हंड्रेड किया, ये देखो। अब हम इनका सम करेंगे, तो सम यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे हम सम फार्मूला यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे सम, ये देखो सम आ जाएगा, टैब की प्रेस की। इसके बाद सम की रेंज सेलेक्ट करेंगे, ये रेंज सेलेक्ट की, ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे ये जो सम आया, यहाँ पे थ्री हंड्रेड आया। हमारे पास जो सम आना चाहिए था यहाँ पे फाइव हंड्रेड आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे थ्री हंड्रेड आया। तो इसको हम चेक करेंगे कि कहाँ पे हमने गलती की हुई है। तो ये देखो, ये जो रो फोर पे हमने हंड्रेड लिखा हुआ है, तो इसमें क्या है, ये ग्रीन टैग यहाँ पे बना हुआ है, तो इसका मतलब है ये टेक्स्ट बन गया है। और ये रो सेवन, इसमें भी देखो ये ग्रीन टैग बना हुआ है, इसका मतलब ये भी टेक्स्ट बन गया है। तो जब हम सम करते हैं तो सम में जो होता है वो टेक्स्ट नहीं आता है। अब हम इस टेक्स्ट को नंबर में कन्वर्ट करेंगे, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे वैल्यू फंक्शन का यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद वैल्यू फार्मूला यूज़ करेंगे। यहाँ पे वैल्यू, ये वैल्यू आ जाएगा, टैग की प्रेस की। इसके बाद आगे दिया गया टेक्स्ट, तो हम इस नंबर पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये नंबर पे क्लिक किया, ये यहाँ पे सेल नेम आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो ये देखो ये पहले से ही नंबर था, तो ये नंबर यहाँ पे आ गया। अब ये अगला है, ये नंबर है लेकिन ये टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया है, इसको हम यहाँ पे नंबर बनाएंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया और इसको नीचे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो ग्रीन टैग है ये बन के नहीं आया हुआ है, क्योंकि ये एक नंबर बन गया है। ये देखो सेवन रो यहाँ भी टैग बन के नहीं आया, तो इसका मतलब है ये भी नंबर यहाँ पे बन गया है। अब हम इसको डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया और यहाँ पे सम फार्मूला यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे सम, यहाँ पे टैब की प्रेस की, इसके बाद रेंज सेलेक्ट करेंगे। ये हमने रेंज सेलेक्ट की, रेंज सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये यहाँ पे सही सम होके यहाँ पे आ गया। तो वैल्यू फंक्शन का यूज़ करके हम जो नंबर हमने टेक्स्ट में चेंज किया हुआ है उसको नंबर में यहाँ पे चेंज कर सकते हैं और उनका यहाँ पे सम कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने यूनिकैरेक्टर, यूनिकोड और वैल्यू फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।